नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. So दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कौन से स्टॉक्स पे कल हम लोग ट्रेड कर सकते हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को और निफ्टी बैंक निफ्टी में किस तरीके से काम करके चलना है। जिस तरीके से हमने देखा कि आज एक सेलिंग हमें आते हुए देखने को मिली और कल भी बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर एक सेलिंग प्रेशर था, तो अब यहाँ से क्या टर्नओवर हो सकता है, क्या यहाँ से दोबारा नीचे जा सकता है, क्या लग रहा है, कौन सा सेक्टर इंपॉर्टेंट है ट्रेड करने के लिए अगर आप बाय में जाना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी। तो अगर वीडियो आप लोगों को चलते समय अच्छी लगती है तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा गाइस, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी और आप लोगों को हमारे ट्रेड से कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। सो दोस्तों सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ उस स्टॉक का नाम है ग्लेनमार्क फार्मा। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो दो सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं वो दो सेक्टर है आईटी और ग्लेनमार्क और फार्मा के। सो गाइस दो सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं फार्मा और आईटी। तो हम मैं आप लोगों के लिए फार्मा सेक्टर से कुछ ट्रेड्स लेकर आया हूँ और मुझे लगता है कि यहाँ से आप लोगों को एक अच्छा बाइंग प्रेशर मिल सकता है और इस पे अगर आप लोग बाइंग करके चलेंगे तो शायद आप लोगों का लॉस होने के चांसेस कम हो सकते हैं। अब आप एक चीज़ देखिएगा, ये ग्लेनमार्क फार्मा है, हमें एक सिंपल स्ट्रैटेजी से काम करना है। क्या है, ये शेयर ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, इतनी बात पता चली। अब हमें क्या पता चला कि जो ऊपर का टॉप था उसे ब्रेक नहीं कर पाया, जो नीचे का बॉटम था उसे ब्रेक कर गया, ठीक है। फिर ऊपर गया, हाई को ब्रेक नहीं कर पाया, नीचे आ गया, लो को ब्रेक कर गया, ऊपर गया, हाई को ब्रेक नहीं कर पाया, नीचे आया, लो को ब्रेक कर गया, फिर ऊपर गया, ठीक है। अब हाई को ब्रेक नहीं कर पाया, नीचे आया, नीचे आके इसने डबल बॉटम बना लिया, ठीक है। मतलब पहले यहां पर क्या था, हायर लोअर हाई और लोअर लो था, मतलब सेलिंग था, ठीक है। जब भी ऊपर जाता था ग्लेनमार्क को इस यहां तक हम लोग शॉर्ट करते थे। उसके बाद क्या करा, अब इसने लो को ब्रेक नहीं करा, लो को ब्रेक नहीं करा, लो को ब्रेक करने के बाद क्या करा, अब ये ऊपर गया, ऊपर गया और अपने हाई को ब्रेक कर गया। ये देख रहे हैं, अपने हाई को ब्रेक कर चुका है। मतलब यहां से अगर मैं आप लोगों को अच्छे से बताऊं तो शेयर अभी क्या कर रहा था, इस तरीके से काम कर रहा था। ये आपको क्या पता चल रहा है कि शेयर वीक है। अब रिवर्सल कैसे पता चलेगा, कुछ इस तरीके से, ये आया, बॉटम को ब्रेक नहीं करा, ऊपर गया, हाई को ब्रेक कर गया, अब आ गया है रिवर्सल, अब शेयर ऐसे चलेगा, ठीक है। समझ पा रहे हैं, इस तरीके से मार्केट काम करती है। तो इस तरीके से ही हम लोगों को काम करना चाहिए। तो अब मैंने देखा कि यार higher lower low lower high बन रहे, तो उसके बाद इसने अपना लो को ब्रेक नहीं करा, अब जाके इसने अपना टॉप को ब्रेक कर लिया, एक इंपॉर्टेंट कैंडल, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ जाकर। देखिए इजी लैंग्वेज में बता रहा हूं, अगर आपको समझ में आ रहा है अच्छे से तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा है। अब ये देखिएगा, जब मैंने फर्स्ट सेकंड और ये मल्टीपल टॉप्स को मिलाया, मिलाने के बाद मुझे क्या पता चला, और देख सकते हैं मैं अगर इसको ऐसे मिलाता हूँ, ये देख रहे हैं, ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा था, इस रेंज का भी आज हमने एक ब्रेकआउट होते हुए देखा है अराउंड 430 के आसपास, ठीक है। तो ब्रेकआउट भी आ चुका है। कल अगर मार्केट नीचे गिरती है, फॉर एग्जांपल अगर हम मान के चलते हैं कल एक गैप डाउन ओपन होता है, ठीक है, और अगर बाय चांस ये स्टॉक भी नीचे आता है, ये नीचे खुलता है, तो हम लोग इस पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। लेवल परफेक्ट नहीं हो सकते। और गाइस एक बात मैं और बता देता हूँ कि आज मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे प्रोवाइड नहीं करवाया था, क्योंकि गाइस मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब हो गई थी तो मैं उस वजह से नहीं प्रोवाइड करवा पाया था सुबह। बट मैं आप लोगों को आज प्रोवाइड करा दूंगा, 12 बजे के करीब रात को ही अपलोड कर दूंगा कि कल की टेंशन हमें ना रहे ट्रेड करने के लिए। 430 के आसपास या अगर थोड़ी सी भी डिप देता है तो हम लोग एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखेंगे। अगर नहीं देता और इसी लेवल पे खुलता है तो भी हम लोग एक बाइंग प्रेशर देख सकते हैं। बट अगर कल गैप अप ओपन होता है तो वेट करेंगे, क्योंकि वहां से फिर एक सेलिंग आ सकती है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक आता है गाइस अमर राजा बैटरीज। अब अमर राजा बैटरी पे आप देखिएगा कि यहाँ पर ये क्या सिस्टम चल रहा था। यहाँ पर भी देखिएगा अप मूव नीचे आया, अप मूव हाई को ब्रेक करा, नीचे आया, लो को ब्रेक नहीं करा, और फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर नीचे आया, अपने लो को ब्रेक नहीं करा और अब दोबारा ऊपर बढ़ रहा है। और यहाँ अपने अब ये क्या ट्रेंड चल रहा है, अभी इसका ट्रेंड चल रहा है हायर हाई, ठीक है। अगर इसे रिवर्स होना भी होगा तो शायद यहाँ तक ही पहुंचे, सिर्फ इस, इस लेवल तक, और फिर यहाँ से नीचे गिरना शुरू करे अगर रिवर्सल है। बट अभी जब तक रिवर्स नहीं आता तब तक हम लोग एज्यूम करके नहीं चलते हैं। कभी भी मार्केट में एज्यूम करके मत चलो कि सेलिंग आएगी, आ सकती है तो मैं शॉर्ट कर दूं, बाइंग आ सकती है तो मैं बाय कर दूं, ये मत सोचो कि आ सकती है। अगर आप लोगों को ट्रेंड लग रहा है सेलिंग का तो सिर्फ सेल में ध्यान दो, और अगर स्टॉप लॉस हिट होता है तो निकल जाओ। ये नहीं कि सेलिंग पे आप लोगों ने पूरा फोकस कर रखा है और अगर वो बाइंग में जा रही है तो आप लोग बाय सेल का ट्रेड लेकर हमेशा लॉस कर रहे हैं, ठीक है। एक जगह अपनी इंपॉर्टेंस बनाओ, डबल साइड बोथ फेसेस मत करना कभी भी। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ इसने एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो बनाया, ये देख पा रहे हैं। और यहाँ से हमने क्या देखा, एक स्ट्रॉन्ग गिरावट आई, उसके बाद एक पॉज किया, उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग गिरावट दोबारा आई, और अब इसने एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट के साथ अपनी दोनों कैंडल के ऊपर जाके क्लोज कर लिया। प्रीवियस से प्रीवियस हाई और प्रीवियस का जो टॉप था उसके ऊपर जाके क्लोज कर चुका है। तो यहाँ से सात सेवन हंड्रेड का एक राउंड फिगर नंबर है, तो अगर इसके ऊपर कल निकलना शुरू करता है तो शायद इस पर एक अच्छी खासी बाइंग आ सकती है, तो कल इस पर भी हम लोग ट्रेड बना सकते हैं। तो आप इसको भी वॉच करके चल सकते हैं। देखिए बिल्कुल सिंपल एनालिसिस से आप लोगों को बताया जाता है कि आप लोगों की लर्निंग भी हो और आप लोगों को कुछ सीखने को भी मिले। एक स्टॉक मैं जो लेकर आया हूँ वो है हीरो मोटर। तो हीरो मोटर को अपने मैं यहाँ पर आप लोगों को सेलिंग की सलाह क्यों दे रहा हूँ, यहाँ पर भी देखिए आप देख पा रहे होंगे कि जब भी मैं वीडियो लेकर आता हूँ आप लोगों के लिए, हर दिन मैं कुछ नया नया कंसेप्ट लेकर आता हूँ। एक दिन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया था कि पैटर्न्स के ऊपर फ्लैग और पीनेंट pattern. एक दिन मैं आप लोगों को पूरे पांच स्टॉक सिखाए थे कि सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर वर्क करता है। एक दिन मैंने आप लोगों को कल क्या सिखाया था, डिमांड जोन सप्लाई जोन के ऊपर। आज मैं आप लोगों को क्या सिखा रहा हूँ, रिवर्सल, हायर हाई से लोअर लो कैसे बनना शुरू होता है।
तो आप लोगों के वीडियो में देखिए मेरे साथ लर्निंग भी है, तो आप देख पा रहे होंगे कि ये स्टॉक सिलेक्शन करना कितना इंपॉर्टेंट होता है और कितनी मेहनत से हम आप लोगों के लिए कर रहे हैं। तो प्लीज इस वीडियो को मोटिवेट जरूर करिएगा और मुझे मोटिवेट करने के साथ लाइक बटन तो प्लीज प्रेस करिएगा। ये देख सकते हैं ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, हायर हाइस बन रहे हैं, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, अभी भी हायर है, अब ऊपर गया, अब इसने क्या बनाया, एक डबल टॉप pattern बनाया, देख पा रहे हैं डबल टॉप बनाया, अब नीचे आ रहा है और यहाँ पर अपनी क्लोजिंग दे चुका है अपने बॉटम के नीचे, ठीक है। अगर ये कल इस लेवल के 2700 के नीचे चले जाता है और बंद कर जाता है कल, तो यहाँ से अब क्या होगा कि अब ये ऐसे वर्क करना शुरू करेगा, ऐसे, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि यहाँ से डायरेक्ट फॉल आएगा, ऐसे नहीं आएगा, हल्का सा नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ ऐसे रिवर्सल्स पता चलते हैं। अभी हायर हाई हायर हाई बन रहा है, अब यहाँ डबल टॉप बना, अपने हाई को नहीं ब्रेक कर पाया, अब नीचे आ रहा है, बॉटम को अगर ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर हम लोग एक सेलिंग बना सकते हैं 2700 के नीचे और हमें अच्छे खासे लेवल्स मुझे लगता है कि यहाँ तक मिल सकते हैं, ठीक है। सिंपल एनालिसिस है, सारा कुछ बता रहा हूं मैं आप लोगों को, फोकस रखिएगा तभी आप लोग कुछ अर्न कर पाएंगे। अब सन फार्मा के बारे में बात करते हैं, तो सन फार्मा क्या है, सन फार्मा में भी आप यहां देखिएगा, ये देखिएगा, अब सन फार्मा क्या कर रहा है। अब सन फार्मा में हम लोग देखते हैं एक स्ट्रॉन्ग इस लेवल से 300 के लेवल से एक स्ट्रॉन्ग अप मूव आई और हाई इसका था अराउंड 510 का, ठीक है। यहां से 510 का हाई था, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, एक देख पा रहे हैं एक रेंज के अंदर चला गया। ये मैंने आप लोगों को बताया था, ये वाला एक रेंज के अंदर चले जाता है और उसके बाद जब जगह खत्म हो जाती है इवेंचुअली यहाँ से वो ब्रेक कर देता है। वही सिनेरियो, एक स्ट्रॉन्ग अपमूव आई और स्ट्रॉन्ग अपमूव आने के बाद इसने क्या करा, यहाँ पे इस लेवल पे, ये जो आप देख रहे हैं इतने दिन तक ये trading कर रहा था, यहाँ पर क्या हो रहा था, एक्यूमुलेशन स्ट्रॉन्ग बायर्स का, स्मार्ट मनी इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स का यहाँ पर एक्यूमुलेट हो रहा था। वो इस लेवल पे बाइंग कर रहे थे, इस लेवल पे बाइंग कर रहे थे, इस लेवल पे बाइंग कर रहे थे, इस लेवल पे बाइंग कर रहे थे। अब इवेंचुअली यहाँ पर वो ब्रेकआउट की तैयारी कर रहे हैं। कल अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है 510 का, तो मैं कह सकता हूँ कि एक अच्छी खासी बाइंग इस पे भी आ सकती है। और फार्मा मैं मान के चलता हूँ कि एक इंपॉर्टेंट सेक्टर है जहां पर एक बहुत अच्छी खासी बाइंग आ सकती है। तो फार्मा आईटी में फोकस रखेगा गिरती मार्केट पे अगर आप लोग ट्रेड्स लेना चाहते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। लास्ट स्टॉक आता है गाइस हमारा कैडिला। सिंपल pattern आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कैडिला के अंदर क्या है, स्ट्रॉन्ग अपमूव आई, ये देख पा रहे हैं। उसके बाद हम क्या देख रहे हैं, एक रेंज के अंदर चल रहा है। अब रेंज के अंदर हम क्या देख रहे हैं कि दोबारा अंदर रेंज के अंदर ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बहुत बढ़िया सपोर्ट था, ये देख रहे हैं बहुत बढ़िया सपोर्ट लेवल था और यहीं से एक अपमूव स्टार्ट हुई, ठीक है। ये डबल बॉटम टाइप से ये सिनेरियो था और यहाँ पर एक इसे क्या हम कहते हैं डिमांड जोन, इस लेवल पे यहाँ पर डिमांड जोन था जो आ रहा था, ठीक है। सारे कंसेप्ट्स को समझिएगा तभी आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छे से होगी, ठीक है। अब ये देखिए, अगर मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर अगर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ ये अपसाइड से, तो मुझे पता क्या चल रहा है कि ये वाली ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक कर चुका है, तो कल इस पे भी एक अच्छी खासी कल मुझे लगता है बाइंग आ सकती है। एक इंपॉर्टेंट बात और, एक अप मूव आई, अप मूव आने के बाद ये देख पा रहे हैं, ये ये इसने एक राउंड टाइप बॉटम बनाया। राउंड टाइप बॉटम बनाने के बाद ये क्या कर रहा है, ये इसने एक वो बना दिया है, इसने कुछ इस तरीके का pattern बनाया है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कप एंड हैंडल pattern, ठीक है। तो ये कप एंड हैंडल pattern है, आप जिस तरीके से देख पा रहे हैं, और ये कंटिन्यूअस pattern होता है, ठीक है, कंटिन्यूअस pattern होता है, मतलब अगर ऐसे बन के ऐसे आ रहा है तो ऊपर की तरफ ही इवेंचुअली ब्रेक होता है। तो इवेंचुअली इसे ऊपर की तरफ ही ब्रेक होना है, तो हम लोग बॉटम्स पे बाइंग बना सकते थे। और वैसे भी फार्मा सेक्टर का है तो हम लोग तब भी इसमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अब अगर अब आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए देख रहे हैं तो मैं कहूंगा कि आप फार्मा या IT पे जा सकते हैं, जो कि मुझे लगता है कि अच्छे खासे रिटर्न्स आपको शॉर्ट टर्म पे दे सकते हैं। तो सिंपल एनालिसिस लगी, आपको कुछ समझ में आया, सीखने को मिला तो प्लीज मुझे बताइएगा, और इस चीज की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए कि आप लोगों को एंड द एंड खुद ट्रेड लेने में आसानी हो। तो बढ़ते हैं निफ्टी की तरफ। तो निफ्टी पे क्या अपॉर्चुनिटी आती है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। निफ्टी पे देखते हैं अब, ठीक है। अब ये चीज देखिएगा, ठीक है, इस पार्ट को अच्छे से देखिएगा। ये पार्ट क्या बता रहा है, ये जो मैं आप लोगों को बहुत टाइम से ये वाली बात बता रहा हूँ, ये देखिएगा। अब ध्यान से देखिए, ये पांच कैंडल आपको मैं बार बार बता चुका हूँ, पांच कैंडल एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रही थी। ये वाली कैंडल ने एक ब्रेकआउट दिया, हमने बोला बाय बनाइए। इस वाली कैंडल पे तो हमने प्रॉफिट अर्न कर लिया था, बट यहाँ पर हम लोग नहीं कर पाए हैं, और उसके बाद हमने क्या देखा, दोबारा रेंज के अंदर आ चुका है। अब एक इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट बात क्या है, 11,100 की क्लोजिंग। ये क्लोजिंग अगर कल इसके ऊपर हो जाती है तो मैं मान के चलूंगा कि शायद हम 11,500 की भी लेवल देख सकते हैं, ठीक है। अगर 11,100 के नीचे चले जाए, मैं कह रहा हूं कोई बात नहीं, जाना चाहता है चले जाए, बट अगर कल 11,100 के ऊपर, मैं बोलता हूं 11,100 भी नहीं, 11,150 के ऊपर अगर कल क्लोजिंग दे दे तो गाइस यहां से फिर मैं कह के चल सकता हूं कि शायद एक डेढ़ हफ्ते के अंदर अंदर एक 11,500 के लेवल आ सकते हैं, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट बात क्यों है, एक रिस्क क्यों है, वो रिस्क ये है कि अभी तक 1 2 3 4 5 6 7 7 कैंडल्स ने अभी तक 11,000, यहां पर देखिएगा 11,130 के लेवल को क्लोजिंग बेसिस पे नहीं तोड़ा।
क्लोजिंग बेसिस पे नहीं ब्रेक करा। देखिए यहाँ पर भी 11,130 के ऊपर बंद हुआ, इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, बट यहाँ पर हमने क्या देखा 11,100 पे बंद हुआ है। तो अब कल अगर इसके नीचे जाना शुरू करता है 11,100 के नीचे, तो intraday पे तो हम लोग शॉर्ट बना सकते हैं, किसके लिए, 11,040 के लेवल के लिए, ठीक है। बट वहां से फिर हम अपनी पोजीशन को स्कोर ऑफ कर देंगे, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशन है कि बाइंग आ सकती है। ये लेवल है, ठीक है, जो कि एक गैप फिल करना है, गैप फिल करने के लिए यहां तक आ सकता है। बट अगर इस गैप के नीचे ही क्लोजिंग दे देता है, अगर 11,040 के नीचे क्लोजिंग देता है, तो तीन बज के तीन बजे के करीब अगर ये 11,040 के नीचे अगर हमें लगता है कि क्लोजिंग दे सकता है, तो आप लोग कल तीन बजे के करीब पुट भी बाय कर सकते हैं, और मुझे लगता है कि 10,900 तक भी जा सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजों को ध्यान से रखिएगा। कल intraday पे शॉर्ट बना सकते हैं अगर 11,100 टूटता है फॉर टारगेट ऑफ 11,040 45, वहां से अपनी पोजीशन को एग्जिट करिए। और अगर आपको लगता है कि तीन बज के पांच मिनट पे, तीन बज के दस मिनट पे इसके नीचे ट्रेड कर रहा है और लगता है कि क्लोजिंग इसके नीचे हो सकती है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि आप लोग 11,000 का एक पुट ऑप्शन भी बाय करके चल सकते हैं, या 10,900 का पुट ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये थी हमारी एनालिसिस। अब आते हैं बैंक निफ्टी पे। बैंक निफ्टी पे भी अभी मैंने आपको जो बताया था बिल्कुल सेम सिनेरियो है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चैनल के अंदर जो ये ट्रेड कर रहा था, चैनल का यहाँ पर हमने देखा था एक अप्पू भाई। अब देखिए मैं आपको दोबारा एक बॉक्स बना के दिखा देता हूँ। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक हमारे लिए एक सेलिंग प्रेशर नहीं है, ठीक है। ये बॉक्स है, एक रिवर्सल की मैं बात कर रहा हूँ। अभी रिवर्सल नहीं आया, क्यों नहीं आया? क्योंकि अभी तक इसने अपने हाई के ऊपर ही गया हुआ है, ठीक है। ये लेवल है जहां तक कल बैंक निफ्टी, अगर मैं आपको बता देता हूं, अगर कल बैंक निफ्टी दस इक्कीस हजार छह सौ को ब्रेक करता है, ठीक है, कल अगर बैंक निफ्टी 21,600 को ब्रेक करे, 21,600, ये नोट करिए लेवल, तो हम लोग शॉर्ट बनाएंगे कल intraday पे फॉर अ टारगेट ऑफ, मैं आपको बता देता हूँ, twenty one hundred four, twenty one thousand four hundred से लेके 21,370 तक का, ठीक है। ये हमारा होगा एक शॉर्ट का, उसके बाद हम लोग एग्जिट कर देंगे। लेवल्स मुझे और भी नीचे लग रहे हैं, बट हमें ज्यादा प्रॉफिट के ऊपर नहीं जाना, ज्यादा हमें ग्रीडी नहीं होना, क्योंकि अभी हमें लग रहा है कि यहाँ से रिवर्सल के चांसेस है, तो हम लोग फंस ना जाए। प्रॉफिट लेस करना आसान है, बट लॉस करना इंपॉर्टेंट है नहीं है, ठीक है। तो ये आप समझिएगा। तो कल अगर ये 21,600 तोड़ता है तो शॉर्ट करिएगा, बाइंग की तरफ हम नहीं जाएंगे, कोई भी लेवल पे हमें बाइंग नहीं करनी है। बाइंग हम कम करेंगे जब ये लेवल है, ये लेवल, ये अपसाइड पे जब ये ब्रेक करेगा, ठीक है, तभी हमारे लिए बाइंग बनेगी। अभी हमारे लिए बाइंग नहीं बनेगी। अगर ये कल इक्कीस हजार छह सौ से लेके बाईस हजार के बीच में ट्रेड करता है तो मैं कोई भी ट्रेड नहीं लूंगा, ठीक है। मैंने आप लोगों को कल भी वीडियो में बताया था कि अगर ये ग्यारह हजार, ग्यारह हजार दो सौ तीस से ग्यारह हजार एक सौ तक मैं कोई भी ट्रेड नहीं लूंगा, ठीक है। ये रेंज के अंदर हम लोग स्टॉक्स में भी फंस सकते हैं और हम लोग इंडेक्स में भी फंस सकते हैं, तो इन पे हम लोगों को कोई ट्रेड नहीं लेना, इसलिए हम लोगों ने आज एक्सपायरी में कोई ट्रेड नहीं लिया। अब गाइस यहाँ पर हम लोगों को देखना है कि कल ये इवेंचुअली लेवल ब्रेक होता है तो हम लोग सेल की तरफ ट्रेड लेंगे, बाय की तरफ ट्रेड नहीं है, बट intraday है, मूवमेंट कोई भी आप लोगों को पोजीशन होल्ड करके नहीं चलनी है, ठीक है। तो इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। आप लोगों को कंसेप्ट समझ में आया तो लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आधे से ज्यादा लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि वीडियो आप लोगों को कैसी लग रही है, प्रॉमिसिंग लग रही है नहीं लग रही है। एक मैं और पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर एक वीडियो लेकर आने वाला हूँ, एक स्टॉक के ऊपर जिसके फंडामेंटल्स भी मुझे अच्छे लग रहे हैं और मुझे लगता है कि उसको आने वाले टाइम पे फायदा हो सकता है और लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं, जो कि मैं भी वो परचेज करने के बारे में सोच रहा हूँ क्योंकि मैं उस कंपनी के बारे में रिसर्च कर रहा हूँ। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं आप लोगों के लिए वो वीडियो बनाऊंगा, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपके अच्छे खासे कमेंट्स आते हैं तो मैं ज़रूर उस पर्टिकुलर वीडियो को सैटरडे संडे तक ले आऊँगा, ठीक है। सो गाइज मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।